वेलकम, स्वागत्ते आप सबका आपके अपने चैनल चारबुजा इमित्र पर आज के वीडियों हम बात करेंगे कि अगर आप भी एक इमित्र संचा लगके और कहीं ऐसी साइट होती जहांपर आपको वेब केम की जरूरत होती है तो आज के वीडियों हम देखेंगे कि कैसे हम अपने मोबाइल को वेब केम की तरह यूज़ कर सकते हैं क्योंकि अभी आप देखें तो जैसे आपको आईश्मान कार्ट बनाना है तो उसके लिए आपको वेब केम की जरूरत होती है क्योंकि उसमें लाइफ फोटो कीचना होता है तो आप ये काम कैसे अपने मोबाइल से कर सकते हैं ताकि आपका ये खर्चा भी बच जाए और आपका काम भी हो जाए तो आज के वीडियो हम यही जानेंगे तो इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना होगा और आशा करूँगा कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगा अगर आपको इमित्र जुड़ी कोई भी हल्प चीये होगी तो आप जरूर कमेंट करें मैं आपकी हल्प करने की पूरी कोशिश करूँगा तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के प्ले इस्टोर पर आ जाना है तो ये मैं PC और दोनों में आपको प्रोसेस दिखाऊंगा तो सबसे पहले हम मोबाइल का करते हैं आपको प्ले इस्टोर में आना है यहाँ पर आपको सर्च करना है Droid Camp तो यह वाला आप सर्च करेंगे आपके सामने इस टाइप का एप आ जाएगा यह वाला एप आपको जो है आपको अपने mobile में इस्टोल कर लेना इसको आपको open करना है उसके बाद में आप जैसे इसे open करेंगे आपके सामने एक IP address और आपका जो port नमबर है वो आजाएगा तो आप इसे खुला चोड़ देंगे इसको ऐसे रहने देंगे उसके बाद में आगे का काम आपको अपने computer में करना है तो चलिए हम computer में देखते हैं तो मैं यह screen यहाँ पर आपको छोटी कर देता हूँ और सात में computer में भी यह बताता हूँ तो computer में आपको सबसे पहले अपना जो computer है उसमें आपको chrome browser open कर लेना है Chrome browser आप जैसे open करेंगे उसके बाद में आपको अपना जो computer है उसमें आपको search करना है DroidCam तो यह वाले आपको वापिस सर्च करना है For PC आपको सर्च कर लेना है यहाँ पर पहला वाला जो आप देखे Day of 47 apps का तो इससे आपको Open करना है उसके बाद में आपको इस टाइप का dashboard आएगा यहाँ पर आपको DroidCam for Client यहाँ पर आपको Search OK करना है मतलब कि यह आपका अपने PC के लिए जो Windows के लिए है यह आजाएगा मैंने पहले इसे डाल रखा है तो आपको डबल क्लिक करके इसे सिर्फ install करना है तो मैं आपको Process फिर से बता देता हूँ इसे डाउनलोड करके ताकि आपको यह साई से समझे इसके बाद आपको आपके जो PC है उसके ब्रोजर में आ जाना है और आपको Search करना है Droid Game for PC उसके बाद फ़र्ष्ट वाली एप आपको ओपन करनी है यह वाला जो लिंक है इसको आपको ओपन करना है और यह वाला जो एप है आपका एक मिंट भी नहीं लेगा और आपका यह डाउनलोड हो जाएगा और आपके इसमें PC में इंस्टोल हो जाएगा उसके बाद में आपको आपकी स्क्रीन पर इस टाइप का यह एप दिखने को मिल जाएगा इसको आपको डबल क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक कोड दिखने को मिलेगा तो अब जो है प्रोसेस हम मोबाइल और दोनों में साथ में करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं अब आपको आपके मोबाइल में यह जो कोड दिख रहा है वो वाला कोड यहाँ पर आपको पेस्ट करना है आप जो भी camera चाहते हैं वो आपका चालू हो जाएगा तो यह हमारा भी बेक camera वर्ट कर रहा है आप किसी के लिए भी कुछ भी काम है आप इससे कर सकते हैं उसके बाद में आपको जो front camera यूज करना है तो भी आपको option इसमें मिल जाएगा तो काफी based है आप इस तरह से किसी का भी मतलब कुछ भी photo लेना है कुछ भी आपको करना है तो वो आप इसे webcam की तोर पे use कर पाएंगे यह आपकी screen पर आप देख रहे हैं तो इस तरह से आप भ perfect रहेगा आपके लिए तो यह आप जरूर एक बार try करें तो कैसा लगा यह हमारा वीडियो आज का आप जरूर कमेंट करके बताएं हम ऐसे और भी वीडियो आपके साथ में share करते रहेंगे इमित्रस जुड़ हुए तो आप जरूर उन्हें भी use कीजेगा तो मिलते है नेक करे लिएकित जरूर करते हम जरूर करते हैं जरूर करते हमारा यह हुए रपके अपके साथ घा रहेंगा उन्हेंगे पिस लाएंगा खर भी ने